नमस्कार मित्रों, चलिए बात करते हैं आज चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा किसी का अगर Second House में होता है, कुंडली के दूसरे भाव में होता है, तो वो किस प्रकार का फल देता है। देखिए, अगर तो चंद्रमा कुंडली के दूसरे भाव में अपनी उच्च राशि में है और चंद्रमा की उच्च राशि वृषभ राशि कहलाती है। अगर आपकी कुंडली में दूसरे भाव में नंबर दो लिखा हुआ है तो आपकी वृषभ राशि है। इंग्लिश में इसको टॉरस भी कहते हैं। तो टॉरस में या वृषभ राशि में चंद्रमा उच्च का होता है। और यदि कुंडली के Second House में कोई और गिनती लिखी हुई है, फॉर एग्जांपल फोर नंबर लिखा हुआ है, तो ये चंद्रमा की स्वराशि है। फोर नंबर से हमारा मतलब कैंसर साइन से है, कर्क राशि से है, जो कि चंद्रमा की स्वयं की राशि है। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि हमारी कुंडली में जो Second House है, क्या उसमें दो नंबर लिखा है। तो अगर हमें ये चीज़ मिल जाती है तो ठीक है। दूसरी बात, चंद्रमा पर किसी भी प्रकार के पाप ग्रह की दृष्टि नहीं होनी चाहिए, यानी शनि की दृष्टि ना हो, राहु या केतु की दृष्टि ना हो और किसी भी पाप ग्रह की दृष्टि ना हो। चंद्रमा अगर कुंडली के दूसरे भाव में शुभ अवस्था में है, देखिए दूसरा भाव किस चीज़ का है कुंडली का? कुंडली का दूसरा भाव हमारी एसेट्स को दिखाता है, हमारे संचित धन को बताता है, हमारी वेल्थ को बताता है, हमारी सेविंग्स को दिखाता है, हमारी स्पीच को, हमारी वाणी को बताता है। और अगर हम बॉडी पार्ट्स की बात करें तो इंसान का जो चेहरा है, फेस है, उसको रिप्रेजेंट करता है, इंसान के कुटुंब को बताता है, फैमिली को बताता है। तो जब चंद्रमा यहाँ अगर शुभ अवस्था में होगा तो इंसान की जो वाणी है, उसकी जो स्पीच है, उसमें मधुरता होगी, मिठास होगी। ऐसा इंसान कभी भी किसी के साथ बात करेगा तो उसके बातचीत करने के तरीके में तरीके में एक सौम्यता होगी, एक शालीनता होगी, एक मिठास होगी और उसका जो व्यवहार होगा वो भी एक कह सकते हैं कि मधुर व्यवहार होगा। सबके साथ आ, कह सकते हैं मिलजुल कर रहना या मीठे तरीके से बात करना, ऐसे इंसान की लाइफ में देखा जा सकता है। दूसरा, ऐसे इंसान को लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। ऐसा इंसान, लक्ष्मी ऐसे इंसान की लाइफ में, ज़िंदगी में आती है और ऐसा इंसान दिल खोल के खर्च भी करता है। देखिए, जिस प्रकार से लक्ष्मी चंचल है, उसी प्रकार से चंद्रमा भी चंचलता का प्रतीक है। यहाँ पर इंसान दिल खोल के खर्च करता है और दिल खोल के पैसा आता है ऐसे इंसान के पास। देखिए, यहाँ पर क्या है, अगर ऐसा इंसान जो है अपनी एसेट्स को बनाना चाहे, वेल्थ को बनाना चाहे, देखिए ये वेल्थ को भी दिखाता है, एसेट्स को भी दिखाता है, लेकिन वेल्थ को बनाना चाहे तो ऐसे इंसान को लक्ष्मी को, it means जो धन उसके पास आया है उसको लिक्विड फॉर्म में नहीं रखना चाहिए, उसको एसेट्स में कन्वर्ट कर देना चाहिए, वेल्थ में कन्वर्ट कर देना चाहिए, जिससे लक्ष्मी जो है वहाँ निवास करेगी, उसकी ज़िंदगी में, उसकी लाइफ में निवास करेगी। चंद्रमा जिसका भी दूसरे भाव में होता है, कुंडली के दूसरे भाव में होता है, वो एक अच्छे अवस्था में होता है, शुभ अवस्था में होता है, तो ऐसे इंसान को डिलीशियस फूड खाने का बहुत शौक होता है, स्वादिष्ट खाना खाने का, भोजन करने का बहुत शौक होता है। ऐसा इंसान फ्रेश फूड खाता है, ताज़ा भोजन करता है और तरह-तरह के जो फूड हैं उनको ट्राई करता है, खाता है। तो इस तरह का ये जो चंद्रमा है शुभ प्रभाव देता है इंसान की ज़िंदगी में। ऐसे इंसान की जो फैमिली है, कुटुंब है, क्योंकि कुंडली का जो दूसरा भाव है वो फैमिली को भी दर्शाता है, कुटुंब को भी दर्शाता है, तो ऐसा इंसान अपनी फैमिली के साथ काफ़ी अटैच्ड होता है और काफ़ी हंसमुख किस्म का इंसान, काफ़ी खुश मिजाज किस्म का इंसान होता है और अपनी फैमिली के साथ जुड़ा रहता है। फैमिली के अदर मेंबर्स भी ऐसे होते हैं जो आपस में एक दूसरे से अटैच्ड होते हैं। मीन्स एक कह सकते हैं कि एक, एक ऐसी फैमिली में इंसान का जन्म होता है जिसका आपस में एक दूसरे के साथ प्यार हो, आपस में मेल मिलाप को दिखाता है, मधुर संबंधों को दिखाता है। ऐसे इंसान के लिए कहते हैं कि आ, पैसे की कोई कमी नहीं होती, पैसे की कोई कमी नहीं होती। राजा के समान ऐसे इंसान का जीवन होता है। लक्ष्मी की कृपा ऐसे इंसान पर बनी रहती है। ऐसा इंसान वेल्दी होता है, एसेट्स बना सकता है और एक कह सकते हैं वेल्थ को भी शो करता है। ऐसे जो इंसान हैं उनका जो चेहरा है वो एक सौम्यता लिए हुए होता है, एक सुंदर चेहरा, क्योंकि चंद्रमा एक शुभ ग्रह है। जब कहते हैं ना चांद सा चेहरा, तो जब चंद्रमा एक अच्छी अवस्था में, एक Second House में, कुंडली के दूसरे भाव में विराजमान होता है, तो इंसान का जो जातक का जो चेहरा है वो चांद के समान, चंद्रमा के समान होता है। चंद्रमा के समान उसमें सौम्यता होती है।
ऐसे इंसान को अपनी केयर करने के लिए देखिए, ये चीज़ फीमेल्स में देखी जा सकती है कि ऐसे जातक जो हैं फेशियल कराने के, अपने चेहरे को चमकाने के लिए, सुंदर दिखने के लिए, वैसे तो सुंदर होते हैं लेकिन फिर भी ऐसे इंसान जो है मेकअप करना या फेशियल कराना ऐसे इंसानों को बहुत पसंद होता है। फीमेल्स की मैं बात कर रहा हूँ। अपने चेहरे को बिल्कुल चमका के रखना चाहते हैं, सुंदर दिखना चाहते हैं, सुंदर होते हैं और सुंदर दिखना भी चाहते हैं, तो पूरी केयर करते हैं अपने फेस की। चंद्रमा एक स्त्री प्रधान ग्रह है और कुंडली का दूसरा भाव हमारे कुटुंब को दिखाता है, हमारी फैमिली को दिखाता है। तो इस तरह से देखा जा सकता है कि फैमिली में, कुटुंब में जो फीमेल्स की संख्या है या कह सकते हैं जो स्त्रियों की संख्या है वो ज़्यादा हो सकती है। ऐसे इंसान को, ऐसा इंसान का व्यवहार दूसरे के साथ जितना मधुर होगा, उसकी वाणी, उसकी स्पीच जितनी मधुर होगी, दूसरे के साथ जितना अच्छा व्यवहार ऐसा इंसान करेगा, उतनी लक्ष्मी माँ की कृपा ऐसे इंसान के जीवन पर सदैव रहेगी। क्योंकि चंद्रमा यहाँ पर बैठकर इंसान के व्यवहार को, उसकी स्पीच को, उसकी वाणी को भी दिखाता है। जितना अच्छा व्यवहार, जितनी अच्छी स्पीच, जितनी अच्छी वाणी, लक्ष्मी का आगमन उतना बेहतर बना रहेगा ऐसे इंसान की ज़िंदगी में। इसके अलावा ऐसा इंसान अगर अपनी माँ, देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि ऐसा इंसान जो है उसका व्यवहार अपनी माँ के साथ भी अच्छा होता है, लेकिन फिर भी ऐसा इंसान जितनी माँ की सेवा करेगा, जितना माँ का आशीर्वाद लेगा, क्योंकि माँ भी चंद्रमा का प्रतीक है, तो उसके जीवन में लक्ष्मी माँ की कृपा सदैव बनी रहेगी। ऐसे इंसान के, जहां पर भी ऐसा इंसान रहता है, उसके घर के आसपास मंदिर का होना भी देखा जा सकता है, क्योंकि कुंडली का जो दूसरा भाव है वो मंदिर को भी दिखाता है और वहां पे चंद्रमा का बैठना, एक शुभ ग्रह का बैठना, ये दिखाता है कि जहां पर भी इंसान का, उस जातक का निवास स्थान होगा, उसके आसपास कोई ना कोई धार्मिक स्थल का होना, मंदिर का होना देखा गया है। यदि चंद्रमा कुंडली के दूसरे भाव में है और कोई भी पाप ग्रह की दृष्टि चंद्रमा पर नहीं पड़ रही है और एक शुभ अवस्था में है, और देवगुरु की दृष्टि अगर चंद्रमा पर कुंडली के दूसरे भाव में पड़ जाती है, तो ये और शुभता लेकर आएगी। इंसान और ज़्यादा इंसान को वेल्दी बनाएगी, इंसान को एक स्वीट नेचर्ड इंसान बनाएगी। ऐसा इंसान की जो वाणी में ज्ञान भी होगा, मधुरता भी होगी, एक अच्छा व्यवहार होगा दूसरे के साथ, और लक्ष्मी माँ की कृपा सदैव बनी रहेगी। तो ये तो था आज का वीडियो, चंद्रमा अगर दूसरे भाव में होता है तो क्या परिणाम लेकर आता है।
देखिए, अगर चंद्रमा अपनी मित्र राशि में भी होगा तो भी अच्छे परिणाम लेकर आएगा, और यदि चंद्रमा शत्रु राशि में बैठकर कुंडली के दूसरे भाव में हो तो ऐसे इंसान का धन आएगा और खर्च हो जाएगा, ये भी देखा गया है। तो चंद्रमा का मित्र राशि में बैठना या स्वराशि में बैठना, या सबसे बेटर है चंद्रमा का उच्च होकर बैठना, और उससे भी ज्यादा बेटर है देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद, उनकी दृष्टि का होना। जितना अच्छा चंद्रमा उतना अच्छा इंसान जो है अपनी लाइफ में वेल्थ को देख पाएगा, संचित धन ऐसे इंसान के पास होगा, Richness कह सकते हैं। चलिए, ये तो था आज चंद्रमा को लेकर, चंद्रमा दूसरे भाव में किस प्रकार के फल देता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।